नमस्कार दोस्तों, दुनिया में बहुत पैसा है, कमाने वाला चाहिए। दुनिया में खूब पैसा है, बटोरने वाला चाहिए। दुनिया में इतना पैसा है जितना आप सोच ही नहीं सकते। बात आती है, इतना पैसा है तो फिर हर आदमी क्यों परेशान है, कैसे नहीं कमा पाता? दोस्तों, आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए समर्पित है जो लोग कड़ी मेहनत करके भी केवल और केवल नौकरी के चंद हजार रुपए लेकर के घर चले जाते हैं। पैसा है उनके पास बिजनेस करने को, मगर जुनून नहीं है, हिम्मत नहीं है, डर लगता है फेल हो जाऊंगा, डर लगता है घाटा लग जाएगा, डर लगता है बिजनेस में लॉस हो जाएगा। दोस्तों, है ही क्या आपके पास जो लॉस हो जाएगा? हर बिजनेस का लॉस और प्रॉफिट हिस्सा होता है। कोई ऐसा बिजनेस नहीं है दुनिया में जिसमें लॉस नहीं हो सकता हो। तो फिर दुनिया क्यों करती है ये सारे बिजनेस? क्या आपकी तरह डर के उन्होंने बिजनेस छोड़ा है या किया है? नहीं दोस्तों, नहीं। मैं कहना चाहूंगा, केवल आप छोटी-छोटी नौकरियों के पीछे दौड़ते दौड़ते बूढ़े हो जाएंगे। मैंने ऐसे बहुत से लोगों को देखा है जो 18 साल की उम्र में एक स्टोर में नौकरी करने लगे थे और वो अब 68 साल के हो गए, उसी स्टोर में लगे हुए हैं। कभी सोचा ही नहीं उन्होंने। एक हाथी के बच्चे को पतली डोरी से बांध दिया गया था, खूब कोशिश की उसने तोड़ने की, नहीं टूटी। रोज उसी रस्सी से बैठा बंधा हुआ हाथी का बच्चा जवान हो गया। रस्सी वही है, ताकत उसमें उससे 100 गुनी ज्यादा हो गई, रस्सी नहीं तोड़ सकता। ये बेड़ियां तोड़ देंगे आप, बशर्ते कि आप पैसा कमाना चाहते हैं। मैं आप आज आपको इस वीडियो में 3 ऐसे बिजनेस बताना चाहता हूं जो नौकरी से 100 गुना अधिक तक कमाई देने वाले हैं, बशर्ते कि आप इनको थोड़े से शुरू करें। ये बिजनेस जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा वो आप 2 4 5 लाख रुपए से शुरू, शुरू कीजिए शुरुआत में, और धीरे धीरे इन बिजनेस में अपना कमाए हुए प्रॉफिट का 30%, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, इन बिजनेस में से आप जो भी कमाते हैं उसका थर्टी परसेंट इन्हीं में इन्वेस्ट करते, करते रहिए। कोई जुआ सट्टा नहीं खेल रहे हैं आप, नहीं मैं बता रहा हूं आपको, ये धीरे धीरे आपके बिजनेस इतने बड़े हो जाएंगे कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आपने एक करोड़ रुपए लगा दिए इसमें। और दोस्तों, जिस दिन आपके पैसे जो मैं बता रहा हूं उतने लग गए, सात पीढ़ी तक सोचने की जरूरत नहीं है आपको। पहला बिजनेस आइडिया, हार्डवेयर का सामान, हार्डवेयर बिजनेस आइडिया। दोस्तों, हर घर की जरूरत, हर आदमी की जरूरत, गरीब से लेके अमीर आदमी को भी हार्डवेयर के सामान की जरूरत पड़ती है। कहां जाता है वो आदमी खरीदने के लिए? हार्डवेयर की दुकान पे। कोई एडवर्टाइजमेंट की जरूरत नहीं है आपको। जब आपके प्रोडक्ट्स अच्छे होंगे, लोगों से आपके लाइजन अच्छे होंगे, संपर्क अच्छे होंगे, ग्राहक दौड़ा दौड़ा आएगा। रेट आपकी अच्छी होनी चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, आपका बोलने चालने का तरीका ठीक होना चाहिए। जब आपकी ये सारी बातें सही होंगी, ग्राहक आपके पास दौड़ा दौड़ा आएगा। ये बिजनेस आप पांच सात लाख रुपए से करना चाहते हैं, आपके गली मोहल्ले में चल सकता है, बशर्ते कि वहां कम से कम तीन सौ घर आसपास में हों। आने वाले रास्ते, गांव के जो आने वाले रास्ते हैं, जाते वक्त भूल गए किसी सामान को, वो आपसे खरीद लेंगे। और धीरे धीरे जब आपका ये बिजनेस बढ़ने लग जाए तो आप शहर के मुख्य बाजार में कोई किराए की दुकान लेकर के, आजकल दुकान खरीदना भी बहुत बड़ा काम हो गया है, इसलिए मैं खरीदने की एडवाइस नहीं दूंगा आपको। ये मेरी सोच है। समझदार आदमी किराए के मकान में रहता है, घर नहीं बनाता है। समझदार आदमी किराए की दुकान में बिजनेस करता है, खुद की दुकान नहीं बनाता है। एक करोड़ रुपए लगे तब जाके मेन मार्केट में आपकी दुकान तहसील हेडक्वार्टर पे होती है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की तो बात ही कुछ और है, वो भी दुकान बनती है। तो ऐसी स्थिति में आपको मैं एडवाइस नहीं दूंगा। आप पाँच सात हजार रुपये महीने किराए में एक दुकान ले लीजिए और शुरू कीजिए। नौकरी से सौ गुना कमा सकते हैं आप, नौकरी से नौ गुना कमा सकते हैं, नौकरी से दो गुना कमा सकते हैं, बाकी नौकरी से कम कतई नहीं रहेंगे, क्योंकि ये प्रोडक्ट्स ही ऐसे हैं, इनकी कोई वैलिडिटी नहीं होती।
ये नहीं है कि आज लाए आप और तीन साल बाद में, दो साल बाद में एक्सपायरी डेट है, कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती बहुत से आइटम्स की। हाँ, कुछ आइटम्स की होती है, उनको थोड़ा ध्यान से आपको स्टोर करना चाहिए। एक बात और है इनमें, उन्नीस सौ छिहत्तर एक रुपये अस्सी पैसे किलो सरिया था, मैंने खुद खरीदा है, मैं सर्विस करता था उस समय। और आज सरिये का क्या भाव है सोचिए आप, पड़े पड़े बढ़ जाते हैं ये आइटम्स, यानी आठ से दस परसेंट तो आपका वैसे ही बढ़ जाएगा, जो आपने स्टोर कर रखा है वो ही बढ़ जाता है। फिर लॉस कैसे हो जाएगा मुझे बताइए? ऊपर से थोड़ा टपकेगा। लॉस होता है आपकी बेवकूफी से, लॉस होता है आपके इमोशनल होने से। भाई साहब आज पैसे नहीं है कल दे दूंगा, ये कल कभी नहीं आएगा दोस्तों, उधार मत दीजिएगा। गांठ बांध लीजिए, इस बात को लिख लीजिए, कोई नहीं बताने आएगा आपको, उधार मत देना। घर वाले भी कहेंगे कोई बात नहीं, ग्राहक नहीं आता तो जानकार को उधार दे देना। अरे ये जानकार ही डबोते हैं आपको, क्या कर लोगे आप? परसों नट जाएगा वो, मना कर देगा, मैंने लिया ही नहीं आपसे इतना प्रोडक्ट। अब आप कहेंगे हमने बिल दिया था, ये दिया था, वो दिया था, वो सारी बातें हैं। आप विवाद करने वाला कहीं भी कर सकता है, लड़ाई झगड़े वाला कहीं भी कर सकता है। बात आती है प्रॉफिट कितना होता है, दस से पंद्रह परसेंट। कोई भी बिजनेस नहीं छोड़ता है, फिर आपका क्यों नहीं होगा? दूसरा business idea, building material business, इसी से रिलेटेड है। जहां हथौड़ी चाहिए वहां ईंट भी चाहिए, जहां गुरमाला चाहिए वहां सेंट भी चाहिए प्लास्टर करने के लिए, जहां करनी चाहिए वहां सीमेंट भी चाहिए, जहां छत बनेगी वहां चौका पट्टी भी चाहिए, और जहां कंस्ट्रक्शन होगा वहां आरसीसी का कंस्ट्रक्शन होगा तो वहां सरिया भी चाहिए। ये बिल्डिंग मटेरियल का बिजनेस बहुत बड़ा स्कोप है, इसमें लगाने को आप इसमें करोड़ों रुपए लगा सकते हो, मगर मैं कहूंगा शुरुआत में आप थोड़े से शुरू कीजिए। एक बहुत बड़ा बाड़ा नहीं कह सकता मैं, छोटा सा बाड़ा प्लॉट ले लीजिए, अस्सी बाई अस्सी का, बहुत बड़ा होता है वो भी, कम नहीं होता है, किराए पर ले लीजिए।
वहाँ एक ट्रक ईंट डलवा लीजिए, एक ट्रक ग्रिड डलवा लीजिए, एक ट्रक सैंड डलवा लीजिए, जिसको बजरी क्रेशर बोलते हैं, आपके यहाँ लोकल में क्या बोलते हैं, उस हिसाब से शुरुआत कीजिए। शुरुआत में आपको ऐसा लगेगा कोई ग्राहक नहीं आएगा, मगर जब ग्राहक आ जाएगा धीरे धीरे ये छोटे छोटी रेडियो में, ठेलों में, ऊँट गाड़ियों में ले लेके जाएंगे, पिकअप में, ट्रैक्टर में। जब खपत होने लगे, बिकने लगे, ज़्यादा मंगवा लीजिएगा। इसी तरह आप शुरू करेंगे, ये दो चार पाँच लाख रुपए में आपका बिजनेस सेट हो जाएगा। और धीरे धीरे, मैंने पहले वीडियो में, इसी वीडियो में पहले बताया था कि अपनी बचत का, प्रॉफिट का थर्टी परसेंट इसी में इन्वेस्ट कीजिए। ऐसे करते करते आपका ये बिजनेस एक दिन बहुत बड़ा हो जाएगा। एक नहीं, हजारों उदाहरण बता सकता हूं मैं। तीसरा बिजनेस, लकड़ी का फर्नीचर, या यूं कह सकते हैं फर्नीचर बिजनेस। दोस्तों, हर घर अटा पड़ा है फर्नीचर से। कोई घर में किचन में बैठ के खाना नहीं खाता। ड्रेसिंग टेबल, वो क्या डाइनिंग टेबल चाहिए, बेडरूम में ड्रेसिंग टेबल चाहिए, बच्चों के लिए पढ़ने की टेबल चाहिए, घर में बेड चाहिए। ये कहां से आता है? सब फर्नीचर की दुकान से। मैं आपको फर्नीचर बनाने की राय नहीं दे रहा हूं। बड़े शहरों में बहुत से ऐसे स्टोर हैं, वहां से खरीद के ला करके आप अपने गांव में, अपने शहर में एक दुकान खोल सकते हैं जो बड़ी हो। गोडाउन भी चाहिए इसमें। इसमें आप 20 से 25% प्रॉफिट लेकर के बेचना शुरू करेंगे तो आपका सारा मिलाकर के 15% बैठेगा। और हिड एक्सपेंसेस आपके इंटरेस्ट लगते हैं और लगते हैं, ये सारी बातें आकर के 15% पैसा कहीं नहीं जाएगा। अब देख लीजिए, आपने 5 लाख रुपए का सामान बेच दिया तो पंद्रह पॉइंट पिचहत्तर हजार रुपए कमा दिए आपने। और ये पिचहत्तर हजार रुपए, आज जो पिचहत्तर हजार रुपए हैं, मार्केट की पकड़ हो गई तो ये साढ़े सात लाख रुपए होते, कोई देर नहीं लगती। मगर जो नौकरी आप कर रहे थे वो बारह हजार की नौकरी, पंद्रह हजार की नौकरी या बीस हजार की नौकरी, पच्चीस हजार मैक्सिमम, चाहे आप किसी भी उम्र के हों, प्राइवेट सेक्टर की बात कर रहा हूं मैं, जो डिग्री होल्डर नहीं है, जिन्होंने बहुत कुछ नहीं पढ़ा है, उन लोगों की बात कर रहा हूं। इससे ज्यादा कोई नहीं देता है। जो 25 ले रहा था उसको पिचहत्तर हजार रुपए कमा लेगा महीने के, 3 गुने हो गए। इसीलिए मैं कहता हूं नौकरी से 3 गुना, नौकरी से 13 गुना, नौकरी से 33 गुना और नौकरी से 100 गुना पैसा भी कमाया जा सकता है। वीडियो अच्छा लगे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। नमस्कार।